इलेक्ट्रिक वानों को लेकर महिंद्रा एंड महिंद्रा ने बड़ा एलान किया है कम्पनी ने कहा है कि अगले वित्वर्ष की पहली तिमाही यानि के अप्रेल से जून के दौरान कम्पनी अपनी मौजूदा जो गाड़ी है के यूवी उसका इवर्जन लेकर आने जा रही यानि के इलेक्ट्रिक वर्जन और सबसे एहम और सबसे खास बात यह है कि एकवी यूवी की जो कीमत होगी वो कम्पनी ने बेहत कम रखने का फैसला किया है कम्पनी का दावा है कि ये कार 9 लाक रुपे से कम की कीमत पर ग्रहकों को मिलेगी तो जाहिर सी बात है कि जिस तर 10 लाक रुपे से कम की कीमत पर और वो भी आने वाले जो वितवर्ष है उसकी पहली तिमाही में यानि के अप्रेल से जून के दौरान लॉंच करने का एलान किया है वहीं अगर इस कार की रेंज की हम बात करें तो इस कार की रेंज लगबग 1.500 किलोमीटर के असपास हो सकती है और अभी तक कम्पनी लगबग 30,000 एलेक्ट्रिक वहिकल्स जो है वो बेच चुकी है जिसमें 3 विलर और 4 विलर शामिल हैं इसके अलावा आज महिंद्रा ने बताया के आने वाले आटो एक्सपो के दौरान कम्पनी के इलेक्ट्रिक वहनों पर खासा जोर रहेगा और इ यही होगी के 9 लाक रुपे से कम की कीमत पर एक फुल फ्लेज़ड फोर डोर कार जो है वो ग्रहकों को अवेलेबल होगी भारतिय बाजार में इसके अलावा कम्पनी ने इलेक्ट्रिक वहनों को लेकर जो है वो पूरा का पूरा रोड मैप जो है वो बताया है क्योंकि कम्पनी एक्स यूवी 300 जो है वो लॉंच करने जा रही है यह एक हाई रेंज कार होगी यानि के इसकी रेंज जो है वो लगबग 200-300 किलोमीटर या उससे भी जादा हो सकती है हाई रेंज कार एक्स यूवी 300 और यह लॉंच होगी 2021 के दौरान कैलेंडर ये 2021 में कम्पनी की जो एक्स यूवी 300 है हाई रेंज एलेक्रिक वहिकल वो लॉंच करेगी कम्पनी लेकिन सबसे एहम बात यही के इलेक्ट्रिक के यूवी नौ लाक रुपे से कम की कीमत पर कम्पनी लॉंच करेगी वही कम्पनी ने साफ किया है कि क्वाड्री साइकल एटम को भी आने वाले आटो एक्सपो के दौरान जो है वो कंपनी प्रदर्शित करेगी और इसके अलावाद जो तमाम मॉडल्स हैं वो कंपनी के भारतिय बाजार में बने रहेंगे जैसे कि ये ये वेरिटो है तो कुल मिलाकर इलेक्ट्रिक वाहनों को लेकर कंपनी ने बड़ा एलान किया है सबसे बड़ा ऐलान यही है कि एलेक्ट्रिक के यूवी नौ लाक रुपे से कम की कीमत में क्यूकि आम तर पर माना जाता था कि एलेक्ट्रिक वहन बहुत जादा महेंगे होते हैं उसके बाद में अगले साल यानिके केलेंडर येर 2018 में अपनी XUV300 का भी एलेक्ट्रिक चलने की जो शमता है वो इस कार की होगी तो इलेक्ट्रिक वहनों को लेकर महिंद्रा की तरफ से कई बड़े ऐलान किये गए हैं और सबसे खास बात यही है कि यह तमाम जो वहन हैं वो आपको आने वाले दिनों में आटो एक्सपो में देखने को मिल सकते हैं ये है एबीपी नियूज आपको रखे आगे